कहने को तो उज्जैन के जिला अस्पताल को संभाग का दर्जा है, लेकिन इस अस्पताल में मरीजों की किस तरह बेकद्री हो रही है,इसका उदाहरण एक बार फिर सामने आया है, जब स्ट्रेचर पर दूसरी मंजिल पर ले जाया जा रहा एक मरीज सीढ़ियों पर से ही गिर गया।
इस खबर को जानने से पहले आप ये वीडियो देखिए। आपने ये वीडियो देखा, इसमें चार लोग एक मरीज को इमरजेंसी रूम से स्ट्रेचर पर लेकर जा रहे हैं। सीढ़ियों से स्ट्रेचर लेकर चढ़ रहे मरीज, वार्ड बॉय और उनके परिजन सीढ़ियां चढ़ते हुए जैसे ही बीच में पहुंचते हैं, मरीज पलटी लेता है और वह सीधे सीढ़ियों पर जा गिरता है। उसे उठाकर फिर से स्ट्रेचर पर लादा जाता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता वार्ड में ले जाया जाता है। बताया जाता है कि मरीज शराबी था और नशा ज्यादा होने पर वह उपचार के लिए अस्पताल पहुंचा था। Lift बंद होने से परिजन उसे सीढ़ियों के जरिए वार्ड में ले जा रहे थे और यह हादसा हो गया। बहरहाल जिला अस्पताल में Lift बंद होने का मामला करीब एक साल से फाइलों के बीच दौड़ रहा है। हर बार इस मुद्दे पर बात हो रही है, लेकिन अभी तक कोई ठोस कार्रवाई नहीं हो सकी है।